Welcome back to Gseasytech online classes. दोस्तों, मैं हूं गोपाल शर्मा और आप देख रहे हैं Excel step by step complete tutorial. दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में जब हमने टैली का वीडियो दिया था ईयर एंड का, उसमें हमने आपको बताया था ODBC के बारे में। टैली से आप ODBC के माध्यम से अपने डाटा को एक्सेल से कनेक्ट कर सकते हो। तो आप एक्सेल में तरह-तरह के रिपोर्ट और फिल्टर इस्तेमाल कर सकते हैं। उस समय एक जिक्र आया था पिवोट टेबल का। पिवोट टेबल के माध्यम से आप एडवांस लेवल में फिल्टर का काम कर सकते हैं। तो दोस्तों, उस समय मैं आपको पिवोट टेबल के बारे में नहीं बता पाया था। आज के वीडियो में हम उसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि पिवोट टेबल क्या होता है और किस तरह से उसका इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए मैंने एक्सेल को ओपन कर लिया। यहाँ पे एक सैंपल डाटा मैंने पहले से तैयार करके रखा हुआ है। कुछ पोस्ट हैं, नेम है, सैलरी है, हो सकता है आपके जगह पे डिफरेंट टाइप के डाटा हो, लेकिन जैसा भी हो आप अलग-अलग तरह के डाटा पे अलग-अलग तरह के पिवोट टेबल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आज हम लोग पिवोट टेबल के बारे में ही पूरा डिटेल से जानेंगे। लेकिन दोस्तों, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक बटन पर क्लिक कर दें और यूजफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन मिल जाएगा, उस पर क्लिक कर लें और सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में दिख रही छोटी सी घंटी पे भी क्लिक कर लें। और अगर आप किसी ट्यूटोरियल के प्लेलिस्ट को देखना चाहते हैं, यानी सारे वीडियो स्टेप बाय स्टेप देखना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके वीडियो के नीचे GS easy tech लिखा होगा, उस पर क्लिक करें तो आप हमारे मेन पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करें। प्लेलिस्ट पे क्लिक करने पे हर तरह के यहाँ पे आपको प्लेलिस्ट दिखने चालू हो जाएंगे, जिनमें आपका टैली का भी प्लेलिस्ट है, कोरल ड्रॉ का कंप्लीट प्लेलिस्ट है। इसी तरह जीएसटी से संबंधित टैली का भी हमने प्रीवियस में वीडियो दे रखा था, जिसमें लगभग हर तरह के सवालों के जवाब हैं। आप अगर एडवांस यूजर की सेटिंग देखना चाहते हैं दोस्तों टैली के संबंधित, तो आप इस प्लेलिस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से आप एक्सेल के बारे में अगर स्टेप बाय स्टेप पढ़ना चाहते हैं तो एक्सेल 2016 ले सकते हैं। और अगर आप 2010 एक्सेल के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाएं। नीचे आपको एक्सेल 2010 का ट्यूटोरियल मिल जाएगा फॉर बिगनर्स। इस पर क्लिक करके आप सारे के सारे ट्यूटोरियल देख सकते हैं। इसी तरह से आपको यहाँ पे वर्ड के और पावर पॉइंट के, पेरोल के और बाकी चीज़ों के भी प्लेलिस्ट मिल जाते हैं। तो दोस्तों, प्लेलिस्ट एक अच्छा माध्यम है स्टेप बाय स्टेप वीडियोस को देखने के लिए, जिससे आपकी जानकारी जो है वो सही तरीके से प्राप्त हो पाती है। तो आप स्टेप बाय स्टेप वीडियो देखें, जिसको देखना चाहते हैं उसका प्लेलिस्ट का इस्तेमाल करें तो आपका नॉलेज सही से आगे बढ़ पाएगा। अब चलिए दोस्तों, बात करते हैं टॉपिक की। तो इसके लिए हमने वापस एक्सेल ओपन कर लिया। आप जो भी डाटा तैयार करना चाहते हैं डाटा तैयार कर लें। अगर आपको डाटा तैयार करने के बारे में कोई कंफ्यूजन है, आप नहीं समझते हैं, तो हमारे प्रीवियस एक्सेल के वीडियो आप देख लें, वहां से आपको काफ़ी मदद मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ आपको करना है सिलेक्शन, जितने पे आप पिवोट टेबल अप्लाई करना चाहते हैं उतने डाटा को आप सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इंसर्ट टैब पर क्लिक करें। इंसर्ट टैब पर क्लिक करने के बाद आपको पिवोट टेबल लेना है, यहाँ पे क्लिक करें, आपके पास एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। इसमें पूछेगा कि आपको इसी वर्कशीट में पिवोट टेबल चाहिए या नए वर्कशीट में। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट न्यू वर्कशीट रहता है तो न्यू वर्कशीट ही ले। अगर आप एग्जिस्टिंग लेते हैं तो इसी वर्कशीट में बन जाएगा। तो हम लोग इसमें नहीं बनाएंगे, एक नया वर्कशीट ले लेते हैं। तो हमने न्यू वर्कशीट रखा और यहाँ पे सिलेक्शन इसने दिखा दिया है। ओके पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने एक नया वर्कशीट आ जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं शीट नंबर वन है और यहाँ हमें एक नया वर्कशीट मिला है शीट नंबर थ्री। और यहाँ आपको साइड में पिवोट टेबल का डोकर नजर आ जाएगा। यहाँ पे जितने भी आपने फील्ड लिए हैं उनके फील्ड्स नजर आने लगेंगे। अब पिवोट टेबल एक्चुअली में होता क्या है? पिवोट टेबल दोस्तों आप कह सकते हैं फिल्टर, सॉर्टिंग, इन सब का एक मिक्स रूप है जो आपको तुरंत ही रिपोर्ट दे पाता है। अभी आप जैसे जैसे देखेंगे तो आपको इसकी यूटिलिटी समझ में आ जाएगी, क्या इसकी विशेषता है और क्या आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमें जानना है किसी पोस्ट की टोटल सैलरी, इसके लिए हम पोस्ट पे क्लिक करते हैं दोस्तों और सैलरी पे क्लिक कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें तुरंत नजर आ रहा है पोस्ट और सैलरी। इसे मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ सकें। ये हमने ले लिया और इसे, इस एरिया को थोड़ा जूम कर लेते हैं। व्यू में जाएंगे, व्यू में जाने के बाद जूम टू सेलेक्टेड कर देंगे तो ये जूम हो जाएगा। अब हमारे पास पिवोट टेबल नज़र नहीं आ रहा है, इस पर क्लिक कीजिए, तुरंत पिवोट टेबल का जो डोकर है वो नज़र आने चालू हो जाएंगे। अब यहाँ पे सपोज दैट हम ले लेते हैं नेम, तो जैसे हम नेम लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि इसके नीचे नेम आ चुका। अब अगर हम चाहते हैं कि हमें पता चले कि किस पोस्ट में कौन-कौन है तो यहाँ पे हम नेम को क्लिक कर देंगे। नेम को क्लिक करते ही हर पोस्ट के नीचे हमें नाम दिखने लगेगा। यहाँ पे हमें सब टोटल नजर आ रहा है और उसके नीचे उसका सैलरी नजर आ रहा है। आप चाहें तो इस क्रम को बदल भी सकते हैं, इसके लिए इनको ऑफ कर दें। आप जिस तरह से सिलेक्शन लेते हैं उसके अनुसार ही पिवोट टेबल एक्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल पहले हमने ले लिया नेम और उसके बाद हमने लिया सैलरी, तो नाम के सामने हमें सैलरी दिखने लगती है और यहाँ पे टोटल, ग्रांड टोटल जो है वो नजर आने लगता है। अगर हम पोस्ट पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो देखिए क्या होगा। ये हमने पोस्ट पे क्लिक किया, हर नाम के नीचे उसका पोस्ट यहाँ पे नजर आने लगा। जिस जिस पोस्ट से वो रिलेट करता हो वो पोस्ट यहाँ नजर आ रहा है। अगर पोस्ट को हटा देते हैं यहाँ से तो पोस्ट बंद हो जाएगा। अब यहाँ आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ आपको चार बॉक्सेस मिलते हैं। एक मिलता है फिल्टर का, फिर कॉलम, रो और वैल्यू। अब यहाँ अगर हमने पोस्ट ले लिया फॉर एग्जांपल तो ये चला जाता है रो पे। अगर हम चाहते हैं कि पोस्ट जो है वो कॉलम पे रहे तो इसे यहाँ से क्लिक करेंगे और कॉलम पे लाके छोड़ देंगे। अब देखिए यहाँ पे पोस्ट इस तरफ चला गया। अब इसे अगर हम स्क्रॉल करते हैं तो आप देख सकते हैं इंजीनियर के नीचे इंजीनियर का पैसा, टीचर के नीचे टीचर का, डॉक्टर के नीचे डॉक्टर का, मतलब ये व्यक्ति जो होगा उसके सामने उसका अमाउंट दिखेगा। जैसे दीपक जो है वो डॉक्टर है, इसलिए डॉक्टर के कॉलम में इसका अमाउंट दिख रहा है, जबकि इंजीनियर के कॉलम में नहीं और टीचर के कॉलम में भी नहीं है। दिनेश जो है वो इंजीनियर है, इसलिए इंजीनियर के कॉलम में दिख रहा है, डॉक्टर के कॉलम में नहीं है और ना ही टीचर के कॉलम में। तो जरा सा हमने यहाँ से उठा के इसे कॉलम में डाल दिया तो रिपोर्ट पूरा का पूरा बदल गया। इसी तरह से अगर हम फिल्टर करना चाहते हैं तो इसे यहाँ से ड्रैग करते हुए फिल्टर ऑप्शन पे लाके छोड़ देंगे। यहाँ पे एक नया ऊपर में आपको कॉलम नजर आने लगेगा पोस्ट का और ऑल। यहाँ पे आप क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जिस पोस्ट का आप देखना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल हम डॉक्टर का देखना चाहते हैं तो यहाँ पे हमने डॉक्टर को क्लिक किया, ओके पे क्लिक किया। अब यहाँ सिर्फ हमें उन्हीं व्यक्तियों के लिस्ट नजर आएंगे जो डॉक्टर हैं। इसी तरह से अगर हम दूसरे लेवल पे फिल्टर करना चाहते हैं तो यहाँ ले लिया हमने और इंजीनियर पे क्लिक किया तो इंजीनियर नजर आने लगा। इसी तरह से अगर आप टीचर चाहते हैं तो टीचर पे क्लिक करें, ओके करें, टीचर आ गया। अब हो सकता है कि आपका मन करे कि टीचर और डॉक्टर दोनों हों, तो यहाँ पे क्लिक करें दोस्तों, नीचे सेलेक्ट मल्टीपल आइटम मिलेगा, इस पे क्लिक करें तो आपको यहाँ पे चेक बॉक्स नजर आने लगेंगे। अब जो जो आपको चाहिए उन पे चेक कर दीजिए। जैसे डॉक्टर और टीचर हमें एक साथ चाहिए तो ओके कर दिया, यहाँ डॉक्टर और टीचर दोनों का हमें नजर आएगा और साथ ही यहाँ पे हमें उसका टोटल भी नजर आएगा। मल्टीपल को हटाना है तो वापस यहाँ जाएं, अनचेक करें और जिसे रखना उस पर क्लिक करें, ओके करें। इसी तरह से आप दूसरे लेवल पर भी फिल्टर कर सकते हैं। अगर ये डोकर गायब हो जाए तो नो प्रॉब्लम, क्योंकि एक्चुअली मैं अपने सिलेक्शन बाहर कर दिया है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे वो वापस आ जाएगा। अब यहाँ पोस्ट अगर हम यहाँ नहीं रखते हैं, हम पोस्ट को ले जाते हैं रो में और यहाँ नेम को ले जाते हैं फिल्टर में, तो नेम का जो कॉलम है वो ऊपर नजर आएगा और यहाँ से हम इसे नाम के हिसाब से फिल्टर कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे मुन्ना का देखना है सिर्फ, तो हमने मुन्ना पे क्लिक किया और ओके पे क्लिक कर दिया, सिर्फ मुन्ना का नजर आएगा। मुन्ना जो है वो इंजीनियर है और उसकी सैलरी जो है वो पंद्रह सौ रुपये है। यहाँ पे क्लिक करके अगर आप मल्टीपल लेते हैं तो एक से ज़्यादा को आप टिक कर सकते हैं और एक से ज़्यादा को देख सकते हैं। वो जिस जिस पोस्ट में होगा वो पोस्ट नजर आएगा और उसका अमाउंट यहाँ पे नजर आने लगेगा। ये एकदम बेसिक हो गया। यहाँ से अगर हम हटा देते हैं, ऑल कर देते हैं, इस जगह पे क्लिक करें, ऑल हो जाएगा। इसे हटा दें, ओके पे क्लिक कर दें, सबके सब नजर आने लगेगा। अब इसे हम ले आते हैं वापस रो पे। अब यहाँ टोटल ही क्यों दिख रहा है या यहाँ सब टोटल ही क्यों दिख रहा है, इस बिहेवियर को भी हम लोग बदल सकते हैं। ये किसका है, तो सैलरी का है। तो यहाँ पे सैलरी आपको नजर आएगा वैल्यू में, इस पे क्लिक करें। क्लिक करने पे आपको यहाँ वैल्यू फील्ड सेटिंग मिलेगा, इस पे क्लिक कर दें। इस पे क्लिक करने के बाद आप क्या चाहते हैं, यहाँ पे सम चाहते हैं, काउंट चाहते हैं, एवरेज चाहते हैं, क्या चाहते हैं वहाँ पे वो आप ले सकते हैं। अगर आप काउंट चाहते हैं तो यहाँ पे काउंट पे क्लिक कीजिए, ओके कर दीजिए। यहाँ देखिए काउंट नजर आएगा। दीपक का सिंगल एंट्री है, इसी तरह महेश का भी सिंगल है। टोटल डॉक्टर कितने हैं तो पाँच हैं, इंजीनियर कितने हैं तो दो हैं, टीचर कितने हैं तो दो हैं। अगर हम मैक्सिमम नंबर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, फील्ड में जाएंगे, यहाँ से ले लेंगे मैक्स, ओके करेंगे, हमें मैक्स नजर आने लगेगा। इस तरह से आप बदल सकते हैं। अब रही पोस्ट की बात, तो पोस्ट में आपको यहाँ नजर आ रहा है सब टोटल। अगर इसका बिहेवियर चेंज करना चाहते हैं तो पोस्ट पे क्लिक करें, यहाँ फील्ड सेटिंग पे जाएं और यहाँ देखिए लिखा हुआ है सब टोटल ऑटोमेटिक। अगर हम सब टोटल नहीं चाहते हैं तो यहाँ नन कर देंगे या कस्टम भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम कस्टम में चले जाते हैं, हम वहाँ पे सब टोटल नहीं, हम मैक्सिमम देखना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमने मैक्स पे क्लिक किया और ओके कर दिया। तो इसमें जो सबसे मैक्सिमम रहेगा उसका नंबर यहाँ पे हमें दिखने लगेगा। अब चलिए मिनिमम करके देखते हैं, सबसे मिनिमम जो है उसका नजर आना चाहिए। ये मिनिमम हमने किया और ओके किया। अब यहाँ पे देखिए नीचे दिख रहा है डॉक्टर का मैक्सिमम और डॉक्टर का मिनिमम, क्योंकि यहाँ पे हमने एक को अनचेक करना छोड़ दिया। ये देखिए दोनों ही सेलेक्टेड है, तो हम लोग मैक्स को हटा देते हैं। आप जिस जिस पे भी क्लिक करेंगे वो सब एक साथ सेलेक्टेड होते जाएंगे, मतलब आप मल्टीपल यहाँ पे चॉइस रख सकते हैं। अब इसे हमने हटा दिया और सिर्फ मीन को रखा, ओके पे क्लिक किया तो ये देखिए मीन ऊपर चला गया। सबसे मिनिमम जो है वो 2400 का है। इसी तरह से इसमें इंजीनियर में सबसे मिनिमम 1500 है, टीचर में 1250 है। तो आप अलग-अलग लेवल पे यहाँ पे फील्ड सेटिंग पे जाके क्लिक कर सकते हैं और अलग-अलग तरीके से आप रिपोर्ट प्राप्त कर सकते हैं। अगर ऑटोमेटिक कर देते हैं तो ये सब टोटल ले लेगा, ओके पे क्लिक कीजिए, सब टोटल पे आ जाएगा। दोस्तों ये फाइल जो सैंपल का है इसे मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लें और इस पे प्रैक्टिस करें। अगर किसी तरह का कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और अपने तरीके से अलग-अलग तरीके से इसे ट्राई करें। कभी कॉलम में, कभी फील्ड में, कभी फिल्टर पे, कभी वैल्यू पे डाल के अलग-अलग तरीके से फिल्टर का इस्तेमाल करें। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी लाभदायक महसूस होगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक बटन पे क्लिक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप देखते रहें, सीखते रहें, दोस्तों के साथ शेयर करते रहें। बाय, जय हिंद, टेक केयर।